Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, मेरे हाथों में ये जो छोटा सा क्यूट सा रेड कलर का प्रोडक्ट देख रहे हो, ये है palm rest and throttle cruise assist grip. और ये एक छोटा सा प्रोडक्ट bike और scooter चलाते समय आपकी जो राइडिंग है उसे बहुत ज़्यादा ही कंफर्टेबल बनाने वाला है। खैर, ये कैसे काम करता है, इसको इंस्टॉल करके मैं सब कुछ आपको बताने वाला हूँ। उससे पहले मैं ये क्लियर करना चाहूँगा कि ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो बिल्कुल नहीं है। तो ये किस ब्रांड का है, किस कंपनी का है, इसकी अनबॉक्सिंग वगैरह करके मैं बिल्कुल टाइम वेस्ट नहीं करने वाला हूँ। मैंने अपने bike में यूज़ करने के लिए इसे ऑर्डर किया था, तो इसका जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिल जाएगा। तो अगर आपको ये यूजफुल लगे तो आप वहां पर जाकर इसे ऑर्डर कर सकते हो। प्राइस वगैरह की बात वीडियो में आगे कर लेंगे। साथ ही इससे पहले के वीडियोज में मैंने आपको जो मोटो व्लॉगिंग का कंप्लीट जो गियर होता है, जो एसेसरीज होता है, इसके अलावा bike और scooter के बहुत सारे यूनिक प्रोडक्ट, बहुत सारे यूजफुल प्रोडक्ट, गैजेट वगैरह के बारे में मैंने वीडियोस के जरिए आपको बताया है। इन सारे ही जो प्रोडक्ट का लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिलने वाला है। तो अगर आपको चाहिए, रिक्वायरमेंट है, तो आप इन्हें भी ऑर्डर कर सकते हो। तो इस वीडियो को लाइक जरूर से कर दे, और अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से दबा दे। फ्रेंड्स, कई बार क्या होता है कि जब हम लगातार राइडिंग करते रहते हैं, उस टाइम पे जब हम थ्रॉटल को ब्लिप करते हैं इस तरह से, फिर छोड़ते हैं, फिर थ्रॉटल लेते रहते हैं, लगातार करते रहते हैं, तो कई बार क्या होता है कि हमारे जो फिंगर्स, जो उंगलियां है, जो पाम हो गया या जो रिस्ट हो गया, कलाई हो गया, या खास करके पर्टिकुलरली ये जो एरिया होता है, और कई बार तो आर्म होता है, तो इनमें दर्द सा होने लगता है। तो कई बार क्या करते हैं हम लोग राइडिंग के वक्त ही लगातार इस तरह से अपने कलाई को मोड़ते इस तरह से करते हैं और उसके बाद राइडिंग करते रहते हैं, कहीं ना कहीं यहाँ पे दर्द ज़्यादा होने लगता है। बहुत बार ऐसा होता है। और इसी प्रॉब्लम को दूर करने के लिए ये जो आप देख रहे हो पाम रेस्ट क्रूज कंट्रोलर जो ग्रिप है, ये काम में आता है। पहले मैं क्या करता हूँ कि इसे यहाँ जो हैंडल बार है इसे फिट करके दिखा देता हूँ। अब फ्रेंड देखो, इसे लगाने के लिए जो बार एंड वेट है इसे हटाने का जरूरत नहीं है। यहाँ पे आप देख लो, ये पूरी तरह से फ्लेक्सिबल है, ठीक है, अच्छे मटेरियल का बना हुआ है और ये फ्लेक्सिबल ही है। तो हम लोग क्या करने वाले कि सिंपली इसे ही इसके अंदर में डालने वाले हैं। देखो, करना कुछ भी नहीं है, बहुत आसानी से आप इसे हल्का सा इस तरह से वाइड कर दो, चौड़ा कर दो, और उसके बाद जेंटली आप आराम से इसे पुश करो। देखो कितने आराम से ये जा रहा है। मैं भी इसे और अंदर डाल देता हूँ अच्छी तरह से, ठीक है। तो ये देखो, ये पहली बात है, इसके अंदर में चला गया है। अब यहाँ पे सीन ऐसा है कि आपका जो भी हैंडल बार ग्रिप वगैरह दिया गया है और आपका जितना भी हथेली वगैरह का साइज़ वगैरह है उसके अकॉर्डिंग अगर आपको उसको सेट करना है तो देखो इस तरह से अगर आप करोगे तो ये सेट तो नहीं होगा, ठीक है। तो सिंपली क्या करना है, इसे उल्टा घुमाना है, ठीक है। बहुत आराम से इसे उल्टा घुमाओगे आप, आपको जहाँ पे भी रखना है अकॉर्डिंग टू, ठीक है, इस तरह से आप इसे घुमाओ, इसको हल्का ऊपर करो, जहाँ पे भी रखना है ये यहाँ पे आप इस तरह से सेट कर सकते हो बहुत आसानी से उल्टा घुमा के और आगे पीछे उसके अकॉर्डिंग आप इसे सेट करके रख सकते हो। देखो मैंने अपने अलग अलग bike में इसे डाल के देखा, ठीक लगा के देखा, बहुत अच्छी तरह से फिट हो गया, फिटमेंट का कोई इशू नहीं है। यूनिवर्सल प्रोडक्ट है तो अलग अलग bike में ये फिट हो जाता है। मैंने इसे scooter scooty में भी डाल के देखा, लगा के देखा, वहां पे भी बहुत अच्छी तरह से ये फिट हो जा रहा था।
किसी तरह का ग्रिप वगैरह का कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिल रहा था। साथ ही मैं आपको बताना चाहूँगा कि यहीं पे आप देख लो कि देखो कितनी बेहतर तरीके से ये यहाँ पे काम कर रहा है, ठीक है। तो स्लिपिंग का शिकायत आपको देखने को नहीं मिलेगा, ऐसा नहीं कि ये स्लिप कर जाएगा, नहीं स्लिप नहीं करेगा। देखो मटेरियल भी आप देख लो, ठीक है, तो ये कोई स्लिप नहीं करने वाला, उसका टेंशन नहीं है। फिर भी इन केस अगर ग्रिप का प्रॉब्लम आ रहा है तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप चाहो तो जो हैंडल बार का ग्रिप का कवर होता है उसे यूज़ कर सकते हो। वैसे जितने bike वगैरह मैंने लगाया है वहां पर इसका रिक्वायरमेंट बिल्कुल नहीं आया, ये अच्छी तरह से सेट हो गया है। अब फ्रेंड्स इसको लगाने से क्या फ़ायदा होता है आप ये भी समझ लो। इन जनरल देखो जब ये नहीं लगा होता है तो हम बेसिकली अपनी उंगलियों से या पाम से इससे थ्रॉटल को रोल करते हैं, पूरा प्रेशर यहीं पे पड़ता है, ठीक है। ऊपर से हमें रेस्ट करना पड़ता है तो यहाँ पे तो दर्द होता है, मैंने आपको बताया ही है। लेकिन जब आप इसे लगा लोगे उसके बाद फ़ायदा ये होगा कि देखो इस तरह से अगर आप जैसे भी उंगलियां रखते हो, अब यहाँ से तो आप थ्रॉटल को रोल कर ही सकते हो, यहाँ से कर सकते हो, फिंगर से कर सकते हो। साथ ही ये जो पोजिशन है यहाँ से भी आप अगर आप इसे पुश करोगे तो यहाँ से भी आप एक्सेलेरेटर ले पाओगे। तो ये फायदा आपको देखने को मिल जाएगा कि यहाँ से आप थ्रॉटल ले पा रहे हो आसानी से, ठीक है, इस तरह से चला रहे हो आप, तो यहाँ पे आपको एक तो फायदा होगा। दूसरी बात, जब क्रूज कंट्रोल का ये काम करता है, मान लो आपने एक स्पीड पकड़ लिया हाईवे वगैरह में पचास साठ अस्सी सौ, ठीक है, तो इन जनरल तो क्या करना पड़ता है हमें, जब ये नहीं लगा रहता है तो हमें इसे इस तरह से रोक के पड़ना पड़ता है, तो यहाँ पे भी प्रेशर पड़ने लगता है हमारे, ठीक है, हाथों में। लेकिन जब ये रहेगा तो क्या होगा कि आप ये वाला जो पोजिशन है क्रूज कंट्रोल की तरह काम करता है और यहाँ आप इसे रेस्ट कर सकते हो। यहाँ पे जो आपका प्रेशर पड़ रहा है, जो स्ट्रेन पड़ रहा है आपका कलाई वगैरह में, वो बहुत हद तक ये कम कर देता है। तो इसे ये दो फायदा हो जा रहा है, ठीक है। एक्सेलेरेटर लेने में भी ये बहुत हद तक काम आ जाएगा, दूसरा आपका जो हथेली वगैरह है इन्हें रेस्ट करने का भी काम आएगा। तो लॉन्ग राइड में खास करके ट्रैफिक वगैरह में ये बहुत हद तक आपके लिए काम में आने वाला है। फ्रेंड्स फाइनली एक बात मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। देखो मैंने अपने अलग-अलग bike में, scooter में इसे लगा के राइड किया है, ये समझने के लिए कि ये किस तरह से काम करता है। कि एक डाउट आपके मन में हो सकता आएगा कि ये कंफर्टेबल इससे राइड होने वाला है कि नहीं होने वाला। मैं आपको बताना चाहूँगा कि जब आप थ्रॉटल में इसे लगा देते हो, राइडिंग करते हो, तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये बिल्कुल ऐसा नहीं लगेगा आपको कि थ्रॉटल में आपने कोई एक्स्ट्रा पार्ट लगाया है। ये बिल्कुल एक इंटीग्रेटेड पार्ट जैसा बन जाएगा आपके थ्रॉटल का। आपको बिल्कुल किसी भी तरह का परेशानी एक्सेलेरेटर लेने वगैरह में नहीं होने वाला। उल्टा ये आपका जो पाम है, रिस्ट वगैरह को रेस्ट देने वाला है। काफी लंबे लंबे मैंने राइड किया है, ये बहुत अच्छी तरह से काम करता है। तो नो डाउट बहुत कम पैसे में ये एक यूजफुल प्रोडक्ट है। और अगर हम लोग प्राइस की बात कर ले तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि देखो मैंने दो एक साथ मंगाया, ठीक है। जब दो आप एक साथ मंगा लोगे कॉम्बो ऑफर में तो ये जस्ट आपको एक सौ निन्यानवे रुपए का मिल जाएगा, यानी कि एक पीस का निन्यानवे रुपये सौ रुपये ही लगेगा। और अगर आप सिंगल पीस ऑर्डर करना चाहोगे तो इसका जो प्राइस है वो है एक सौ उनचास रुपये। दोनों ही जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिलने वाला है। वैसे ये प्रोडक्ट आपको कैसे लगा ये आप इस वीडियो में कमेंट जरूर से करें। इससे पहले आपको इसके बारे में पता था कि नहीं पता था ये भी आप इस वीडियो में कमेंट जरूर से करें। उम्मीद है कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से दबा दे ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.